नमस्कार राधे राधे इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अंग्रेजी अलफाबेट के जो आर नाम बाले जातक हैं इनका आने वाला वर्स यानि की 2023 इनके लिए कैसा रहेगा आने वाले वर्स में इनको क्या फाइदा होगा क्या नुकसान होगा या और भी बहुत बाते हैं जो आपको जाननी चाहिए तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनियेगा वीडियो के अंत में आपके आने वाले वर्स का एक अनोखा तोटका है तो आपको वो भी सुनना है और आजमाना है तो आपका आने वाला वर्स बहुत ज्यादा बेहतर और शानदार होगा मित्रों शब से पहले हम लोग बात करने वाले हैं आपके सिहत के बारे में क्योंकि स्वास्ती मूल पुंजी होता है तो सिहत के डिष्टी कौन से आपका जुआने वाला वर्स है वो शाल के सुरुवात में बहुत ज्यादा कमजोर रहेगा शाल के सुरुवात में बिरस्पती देवाब के कुंडली के छठे भाव में होंगे और मंगल देवता वक्री होकर आपके कुंडली के अस्टम भाव में मौजूद होंगे और इन दोनों के यहां मौझूद होने से आपके सिहत के मामलों में आपको परिशानी का सामना बहुत ज्यादा करना होगा आने वाले वर्स में आपको अपने रहन सहन और अपने खान पान के परती शावधानी बरतनी होगी क्योंकि हो सकता है तो आने वाले वर्स में अगर अपने श्वास्त के परती आप लापरवाही करते हैं तो कोई बड़ी बीमारी आपको परिशान कर देगा जो कि आपके आने वाले वक्त के लिए ज्यादा आवश्यक नहीं होगा शाल का मध्ध भी जो है वो आपके सिहत के द्रिश्टी कौन से ज्यादा बेहतर नहीं रहेगा यानि कि मई जून और जुलाई ये तीन महिना भी आपके सिहत के द्रिश्टी कौन से ज्यादा बेहतर नहीं रहेगा अगस्त के महिने के बाद धिरे धिरे आपका श्वास्त बेहतर होना सुरू हो जायेगा और इस महिने के बाद आपके श्वास्त के मामलों में कोई बरी परिशानी आपको नहीं होगी मित्रों आने वाले वर्स में हो सकता है तो आपको अपच की परिशानी, फेफरों में शंक्रमन, वाइरस का आकरमन, टॉंसिल का बढ़ना ये परिशानिया आने वाले वर्स में आपको परिशान कर सकती है तो अपने सिहत के मामलों में आपको लापडवाही बिल्कुल भी नह करना है मित्रों आप मेंसे जो भी लोग नौकडी करते हैं जौब करते हैं तो आने वाले वर्स में नौकडी के छेतर में आपकी तरक्की अवश्य होगी परंतु तरक्की करने के लिए आपको मेहनत करना होगा अपने कामकाज के माध्यम से जो आपके बॉस होंगे जो आपके सिनियर होंगे आपको उनको खुस करना होगा आने वाले वर्स में काम काज के छितर में आपको लापरवाही नहीं करना है काम चोड़ी करना है क्योंकि अगर आप लापरवाही करते हैं काम चोड़ी करते हैं तो आपका शमय आपका साथ नहीं देगा और परेशानी का सामना आ परेशानी का सामना करना पड़ेगा अगर अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका के पर्ती आप इमांधार नहीं होते हैं उनके शाथ में अगर आप कोई भी छल कपट कर जाते हैं तो आपका शंबंध कहीं न कहीं बहुत जयादा कमजोर होगा मित्रों वर्स के सुरुवात में भगबान सनी और सुक्र देवता आपके प्रेम शंबंध के मामलों में आपका शपोर्ट बहुत जयादा करेंगे और शाल के सुरुवात में आपके प्रेम शंबंध में कोई बरी परिशानी आपको नहीं होगी इसके बाद है आपका सिक्षा यानि की पढ़ाई लिखाई के दृष्टी कौन से आपका जवाने वाला वक्त है वो आपके लिए शामाने रहेगा आने वाले वर्स में अगर आप शफल होना चाहते हैं शफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको मेहनत करना होगा क्योंकि आने वाले वर्स में अगर आप भागे के वरोसे बैठे रहते हैं तो शफलता आपको नहीं मिलेगी और सिक्षा के छेतर में परिशानी का सामना आपको अवश्य करना पड़ेगा तो इन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए तो यही था आपके आने वाले वर्स का रासी फल और अब जानते हैं कि आने वाले वर्स में आपको उपाई क्या करना होगा तो उपाई बहुत ज्यादा आशान है आपको शुक्र बार के दिन माता लक्षमी की पूजा करनी है और अपने पूजा पाट से आपको माता लक्षम को खुस कर देना है अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले वर्ष में आपकी तरक्की बहुत ज्यादा होगी और परिशानी बिल्कुल भी नहीं होगी मित्रों अगर आपके मन में कोई शवाल हो कोई प्रस्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा आपकी शहायता आवश्य की जाएगी वैसे मुझे उम्मीद है साड़ी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा साथ में एस्टरो फोर यू को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जै माता लक्षमी आप कमेंट कर दें तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद जै बिहार जै मिथिला